हेलो बेटा तो हम लोगों ने जो है ये 1.2 तक कर लिया था, ठीक है? आज हम लोगों का जो टॉपिक स्टार्ट होने वाला है वो अगला है 1.3 जो कि यहाँ आपको दिख रहा होगा एस्टीमेशन, ठीक है? आज हम लोग सीखेंगे एस्टीमेशन। एस्टीमेशन में होता क्या है, बहुत सिंपल सा केस होता है। एस्टीमेशन का सीधा सा मतलब है कि आप जब भी क्वेश्चन करोगे तो उसमें एक मैं एक सिस्टम करना होगा जिसको बोलते हैं राउंड ऑफ, ठीक है? तो राउंड ऑफ का मतलब क्या होगा, तो इन नियरेस्ट वैल्यू में, यानी कि पास की वैल्यू में रखी जाती है। अब इसके बारे में बता रहा हूँ, तो देखो समझना है इसको एक एक करके।
तो नियरेस्ट में तीन केसेस आएँगे, एक तो केस आएगा टेन, ठीक है, एक आएगा हंड्रेड और एक आएगा थाउजेंड, ठीक। तो इन तीनों के हमें पास वाली वैल्यू लेनी होगी, हमें देखना होगा कि इसके पास वो वैल्यू पहुंच रही है कि नहीं, ठीक है। तो देखो कैसे पहुंचेगी। फॉर एग्जांपल सबसे बेसिक सा फंडा है, अगर टेन होगा तो टेन, टेन का जो बीच का पार्ट होता है वो पाँच होता है, ठीक है। ऐसे हंड्रेड का बीच का पार्ट फिफ्टी होता है, ठीक है। ऐसे थाउजेंड का बीच का पार्ट फाइव हंड्रेड होता है। तो ये बात आपको ध्यान देनी है। कहने का सेंस ये रहा कि आपको मैं एक थोड़ा सा फंडा लेके समझा देता। तो पहले राउंड ऑफ सीखना होगा। राउंड ऑफ क्या होता है, राउंड ऑफ से सारी कहानी बनेगी, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से देखो। जैसे मैंने कह दिया सेवन, सेवन को हमें टेन के राउंड ऑफ करना है, ठीक है। तो टेन के राउंड ऑफ मतलब क्या है, ये सेवन डायरेक्टली क्या हो जाएगा, इसका आंसर टेन हो जाएगा। मतलब उसको हम सेवन ना लिख करके टेन लिखेंगे, ठीक है। और जैसे मैंने कह दिया फिफ्टीन, ठीक, तो फिफ्टीन क्या है, फिफ्टीन टेन के राउंड ऑफ क्या होगा, इसको हम दो लिख सकते हैं, या तो इसको हम टेन लिखें यानी ये दस के आसपास हो गया, या तो इसको हम क्या लिखें, ट्वेंटी लिखें, ठीक है। तो कोई भी इसमें लिख सकते हैं क्योंकि ये मिड में है। मतलब कि राउंड ऑफ टेन का मतलब ये है कि उसकी जो गिनती होती हैं, राउंड ऑफ टेन कितनी होती हैं, टेन से मतलब कि दो, जिनमें दो डिजिट हो, यानी ten, twenty, thirty, forty, fifty, ऐसे ही जाता है, ठीक है। तो ये आपका नाइन्टी तक जाएगा। तो उसी के आसपास वाली वैल्यू हमें लेनी होती है, ठीक है, ये जिसके आसपास पड़ जाए। जैसे मैंने कह दिया यहाँ पे सपोज दैट फोर्टी सेवन, अब फोर्टी सेवन को हमें टेन के राउंड ऑफ करना है, तो क्या आएगा, फोर्टी सेवन किसके पास पड़ रहा है, फिफ्टी के पास पड़ रहा है, तो ये फिफ्टी हो जाएगा इसका। इसको राउंड ऑफ हम टेन के राउंड ऑफ क्या लिखेंगे, फिफ्टी, ठीक है। और फिफ्टी क्यों लिखेंगे, क्योंकि ये फोर्टी फाइव के उस पार है, मिड वाली वैल्यू फोर्टी फाइव होगी और उसके उस पार है। अगर इस पार होती तो हम लोग कितना लिखते, अगर यही वैल्यू फोर्टी सेवन ना हो करके अगर ये फोर्टी थ्री होती तो हम किसके राउंड ऑफ लिखते, तो हम लिखते फोर्टी, क्योंकि ये फोर्टी के करीब आ चुकी है, ठीक है। तो राउंड ऑफ का मतलब समझो। और अच्छे समझने के लिए राउंड ऑफ क्या होता है, जैसे कि हमने एग्जांपल के लिए हमें बोल दिया fifty three, fifty three ten के राउंड ऑफ करना है, तो क्या आएगा आंसर, फिफ्टी थ्री किसके पास है, फिफ्टी के पास है, ठीक है। इसको सिक्सटी क्यों नहीं लिख सकते, क्योंकि सिक्सटी से बहुत दूर है, ठीक है। अगर यही वैल्यू फिफ्टी थ्री ना होकर के फिफ्टी सिक्स होती तो अब ये क्या हो गई, फिफ्टी फाइव को क्रॉस कर गई, तो इसका राउंड ऑफ क्या होता, सिक्सटी होता, ठीक है। राउंड ऑफ को सीधा मतलब ये समझो कि हम मिड में लेते हैं। सपोज दैट हमने सेवेंटी थ्री लिया, तो सेवेंटी थ्री के आसपास दो दो राउंड ऑफ हम लिख सकते हैं। एक तो क्या लिख सकते हैं, सेवेंटी लिख सकते हैं इस तरफ, ठीक है, और उस तरफ क्या लिख सकते हैं, एट्टी। तो देखेंगे कि किसके पास पड़ रहा है, जिसके पास पड़ेगा वो वैल्यू लेंगे। तो सेवेंटी थ्री किसके पास पड़ेगा, सेवेंटी के पास पड़ेगा, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा, सेवेंटी होगा। समझ रहे हैं आप लोग, ठीक है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर सेवेंटी थ्री है, तो सेवेंटी थ्री ना होकर के अगर यहाँ पे सेवेंटी सिक्स होता तो ये सेवेंटी सिक्स किसके पास आ गई थी इस बार, अब एट्टी के पास आ गई थी। तो सेवेंटी सिक्स का राउंड ऑफ क्या होता, टेन टेंस में एट्टी होता, ठीक है। तो बात समझ आ रही होगी। ऐसे ही हंड्रेड का भी राउंड ऑफ किया जाता है। फॉर एग्जांपल हमने कह दिया कि फाइव सेवेंटी थ्री, ठीक है। अब इसको हम हंड्रेड के राउंड ऑफ में लिखना है, इसका हंड्रेड के राउंड ऑफ करना है। तो हंड्रेड किसके, कौन से हंड्रेड के पास है ये, तो ये फाइव हंड्रेड दिख रहा होगा, मतलब फाइव हंड्रेड सेवेंटी थ्री। तो या तो ये सिक्स हंड्रेड के आसपास होगा या तो ये फाइव हंड्रेड के पास होगा। तो किसके पास दिख रहा है आपको, तो five seventy three six hundred के पास जाएगा, ठीक है। तो इसको राउंड ऑफ हम डायरेक्टली क्या लिखेंगे, सिक्स हंड्रेड, ठीक है। और समझो, जैसे कि सिंपली समझो कि पहले हमें क्या करना होता है, मिड में देखना होता है। फॉर एग्जांपल मान लो हमने ले लिया सात सौ सत्तर, ठीक, और इसको हमें हंड्रेड के राउंड ऑफ करना है, ठीक है। तो सात सौ सत्तर, वैसे सात सौ सत्तर के आसपास हंड्रेड वाली वैल्यू कौन सी होगी, या तो आठ सौ होगी, एक दिख रहा होगा आपको आठ सौ, और इधर वाली सात सौ होगी। लेकिन हम कौन सी वैल्यू लिखेंगे, इसका आंसर क्या होगा अगर हम टेन के राउंड ऑफ में लिखेंगे तो सेवन सेवेंटी के आसपास कौन सी आ रही है, ये तो बहुत दूर हो जाएगी, सत्तर कम हो जाएगा और इसमें तीस ही कम है, ठीक है। तो ये वाला आंसर होगा, ठीक है। तो एट हंड्रेड इसका आंसर आएगा। मतलब राउंड ऑफ जब करना आप सीख जाओगे तो अभी ये पूरा एक्सरसाइज राउंड ऑफ पे ही डिपेंड है, ठीक है। अगला जैसे कि मान लो हमें थाउजेंड के नियरेस्ट करना है, थाउजेंड के लिए नियरेस्ट हमें राउंड ऑफ करना हो तो, तो हमें थाउजेंड में देखना होगा। फॉर एग्जांपल हमने कह दिया पाँच सौ सत्तावन, ठीक। अब ये थाउजेंड के राउंड ऑफ करना है तो थाउजेंड क्या होगा, ये जाहिर सी बात है वन थाउजेंड के राउंड ऑफ है, ठीक है, वन थाउजेंड के राउंड ऑफ होगा, इसका वन थाउजेंड आंसर डायरेक्टली लिखेंगे। अब जैसे मैंने कह दिया पंद्रह सौ पचपन, ठीक है। अब ये किसके राउंड ऑफ होगा, थाउजेंड में अगर देखेंगे तो ये टू थाउजेंड इस तरफ होगा और इस तरफ वन थाउजेंड होगा, इसके बीच में है वैल्यू, लेकिन लेंगे कौन सा आंसर, जो जिसके पास पड़ रहा हो, तो ये टू थाउजेंड के पास पड़ रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा, टू थाउजेंड, ठीक। और यही वैल्यू अगर चौदह सौ पचपन हो जाती तो अब ये इस तरफ चली जाती, तो इसका वन थाउजेंड आंसर होता, सही, ठीक है। तो राउंड ऑफ का सीधा मतलब समझो कि पास की वैल्यू। बेसिकली समझने के लिए मिड में हम देखते हैं, जैसे कोई भी है अगर ये टन्स का राउंड ऑफ करने को कहेगा, ठीक है, तो आप ढूंढिएगा कि जैसे टन्स क्या होगा बेसिकली। जैसे हमने कहा, फिर से एक बार एग्जांपल ले लेते हैं, एट्टी फाइव हमने कह दिया और टन्स के राउंड ऑफ बोला है, तो एट्टी फाइव क्या है, एट्टी फाइव किसके पास है, दो डिजिट में, या तो अस्सी के पास है या तो नब्बे के पास है, ठीक है। अब बीच में पड़ा हुआ है तो एट्टी फाइव को हम दोनों लिख सकते हैं, चाहे एट्टी लिखें चाहे नाइन्टी लिखें। लेकिन जैसे ही एक नंबर इसमें शिफ्ट करोगे, एक नंबर ऐड करोगे वैसे ही इस तरफ आ जाएगा, एक नंबर माइनस करोगे वैसे ही इस तरफ आ जाएगा, ठीक है।
ऐसे ही आपका टेंस के बाद हंड्रेड का भी केस स्टार्ट होता है। हंड्रेड में वही कहानी करनी है कि जैसे हमने यहाँ मान लो कितना लिखा, फाइव एट्टी फोर, ठीक। अब ये देखना होगा हंड्रेड के करीब, तो हंड्रेड क्या है ये, हंड्रेड में अगर इसको किया जाएगा टोटल तो एक तो ये, ये केस आएगा कि एक तो फाइव हंड्रेड हो सकता है और दूसरा सिक्स हंड्रेड हो सकता है। अब देखना पड़ेगा कि किसके ज़्यादा करीब है, तो पाँच सौ चौरासी छः सौ के ज़्यादा करीब है, ठीक है, तो ये आंसर आ जाएगा, ठीक। ऐसे थाउजेंड का भी है, तो आपको तीनों का देखना होता है कि किसके करीब पहुंचेगा, तब राउंड ऑफ करना आपको आ जाएगा। राउंड ऑफ करते ही आप क्वेश्चन को उड़ा दोगे। अब जैसे ऊपर देख रहे हैं आप कि हंड्रेड के, हंड्रेड के राउंड ऑफ करना है, यानी कि हंड्रेड के आसपास, तो आप देखोगे आठ सौ इकतालीस किसके पास जाएगा, आठ सौ के पास जाएगा, ठीक है, नौ सौ के पास नहीं जाएगा क्योंकि ये आठ सौ पचास से कम है, ठीक है। आठ सौ पचास से अगर ये ज़्यादा होता तो तुरंत अगर आठ सौ इक्यावन भी होता तो ये नौ सौ में चला जाता, ठीक है। वही चीज़ समझिए, देखिए एक सौ अड़सठ किसके पास जाएगा, दो सौ के पास जाएगा। हंड्रेड के हम लोग राउंड ऑफ देख रहे हैं, ओके। जैसे एक सौ उनचास है, अब एक सौ उनचास क्या होगा, देखो हंड्रेड के राउंड ऑफ में आ गया, क्यों, क्योंकि ये एक सौ पचास से कम हो गया। अब एक सौ पचास से ज़्यादा जाता तो ये दो सौ, दो सौ हो जाता। अगर यही वैल्यू एक सौ उनचास ना होती, एक सौ उनचास के बजाय अगर यही वैल्यू एक सौ इक्यावन होती, ठीक, तो ये इसका राउंड ऑफ क्या आता, इसका राउंड ऑफ दो सौ हो जाता, ठीक है, लगभग दो सौ के आसपास, ठीक है। वही चीज़ सारे जगहों पे की गई है। यहाँ पे देखिए टू एट्टी सिक्स में भी वही की गई है। टू एट्टी सिक्स किसके पास है, थ्री हंड्रेड के पास है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे गलत है, ये गलत दे रखा है, ये थ्री हंड्रेड होगा, ठीक है, क्योंकि इसमें बताना है correct those which are wrong, तो ये रॉन्ग है क्योंकि ये थ्री हंड्रेड के आसपास जा रहा है, आप देख रहे हो यहाँ से, ठीक है, यही चीज़ है। यहाँ पे आप देखिए तो ये सारे के सारे जो हैं बिल्कुल वही किए गए हैं हंड्रेड के आसपास, ठीक, तो आप कर पाओगे। अब थाउजेंड के नियरेस्ट हमें देखना है, देखिए थाउजेंड के नियरेस्ट इसमें चेक करना है, तो देखिए पच्चीस सौ तिहत्तर कौन से थाउजेंड के आसपास है, तीन हज़ार के आसपास है, ठीक है। और यही चीज़ चौबीस तिहत्तर होता तो किसके पास हो जाता, ये दो हज़ार के पास हो जाता, ठीक है। तो यही राउंड अप बनाना सीखना है आपको अच्छे से। देखिए यहाँ पे ये किसके आसपास है, तिरपन हज़ार की चौवन हज़ार, चौवन हज़ार के आसपास है, ठीक है, ये रॉन्ग है यहाँ पे आप देख पा रहे हो पाँच सौ तिरपन तो है ही है, फिर पाँच सौ बावन भी आ गया, तो पाँच सौ बावन पाँच सौ को क्रॉस कर गया, तो एक हज़ार एक हज़ार और दे देगा ना ये, ठीक है। मतलब कि पाँच सौ के उस पार मीन्स एक हज़ार और मिल जाएंगे, ठीक है। और पंद्रह सौ है तो पंद्रह सौ के उस पार क्या हो जाएगा, दो हज़ार हो जाएगा, पंद्रह सौ के इस पार यानी कि एक हज़ार हो जाएगा, यही राउंड ऑफ होता है, ठीक है। यहाँ देखिए ये कितना दे रखा है, चौंतीस सौ निन्यानबे, ये चार हज़ार के पास नहीं जाएगा क्योंकि पैंतीस सौ कम है, पैंतीस सौ से कम है ये, ठीक है, तो ये गलत है, इसका क्या होगा राउंड ऑफ थ्री थाउजेंड होगा, ठीक। तो राउंड ऑफ सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। देखिए जैसे इसका राउंड ऑफ आपको लग रहा है थाउजेंड में सही है, नहीं सही है, बिल्कुल गलत है ये भी, क्योंकि ये देखिए सेवन थाउजेंड तो उसमें ऑलरेडी है और आठ सौ पाँच एक वन थाउजेंड और देगा, मतलब ये एट थाउजेंड के करीब जाएगा, ठीक है, राउंड ऑफ में। तो जब राउंड ऑफ आपको क्लीन हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा, ठीक है, ये देखिए इन्होंने बन-, बनाने को कहा है, टेंस में देखिए, हंड्रेड में देखिए, थाउजेंड में देखिए, टेन थाउजेंड में देखिए, टेन थाउजेंड में देखोगे तो क्या आएगा, सेवेंटी फाइव थाउजेंड है, ठीक है, तो क्या होगा, एक थाउजेंड और बढ़ा इसमें, तो क्या सही है ये, ठीक है, सेवेंटी फाइव थाउजेंड में कुछ सही है, तो ये सेवेंटी फाइव से क्या होगा, सेवेंटी सिक्स थाउजेंड, ठीक है, तो यही चीज़ है। तो आराम से देख लीजिए, समझ लीजिए, और उसके बाद एक्सरसाइज पे जब आप पहुंचोगे तो इसको राउंड ऑफ करके ही सॉल्व करना है। जैसे एग्जांपल आपको दिख रहा है यहाँ पे, एग्जांपल फाइव, इसमें राउंड ऑफ करके ही सॉल्व किया गया है। ये देखिए यहाँ पे बावन सौ नब्बे को क्या लिया गया है, फाइव थाउजेंड लिया गया है, क्योंकि बावन सौ नब्बे क्या है, किसके पास है, बावन सौ नब्बे, ये तो देख रहे हैं बावन सौ नब्बे जो है, बावन सौ नब्बे किसके राउंड होगा, थाउजेंड के राउंड ऑफ में सॉल्व किया जा रहा है। तो ये आप कैसे भी सॉल्व कर सकते हो, आप चाहे हंड्रेड के राउंड ऑफ में करिए, चाहे थाउजेंड के राउंड ऑफ में करिए, आपका आंसर आएगा, ठीक है। तो ये इन्होंने सपोज दैट थाउजेंड के राउंड ऑफ में किया है, तो ये किसके पास है, कितने थाउजेंड के आसपास है, ये फाइव थाउजेंड के आसपास है, सिक्स थाउजेंड बहुत दूर है, है ना, तो इसका कितना लेंगे, सिर्फ फाइव थाउजेंड, ठीक, ये लिखा गया है। ऐसे ही आपका ये देखेंगे किसके आसपास है, ये आ गया सेवनटीन थाउजेंड तो है ही है, और नौ सौ छियासी और आ गया, यानी कि ये लगभग एट्टीन थाउजेंड के पास हो गया, तो एट्टीन थाउजेंड लिया गया, ये दोनों को ऐड कर दिया गया, ठीक है। तो ये होता है एस्टिमेशन या फिर राउंड ऑफ करके सॉल्व करना। देखिए अब यहाँ पे देखेंगे आप कि यहाँ पे देखेंगे ये होगा, अब ये दो है, तो यहाँ पे देखेंगे कि किसके राउंड ऑफ, ये, ये five, five thousand sixty, six hundred seventy three, six thousand के पास, पास आसपास है। फोर हंड्रेड थर्टी सिक्स को जीरो कर दिया गया, ये जीरो तो नहीं हो पाएगा, पर फोर थर्टी सिक्स को हम लोग, अ, जो क्या लिख सकते हैं, हंड्रेड के अगर राउंड ऑफ लिखेंगे तो ये फोर हंड्रेड के आसपास होगा, ठीक है, फाइव हंड्रेड नहीं होगा क्योंकि फाइव हंड्रेड से बहुत कम है, ठीक है। फिफ्टी के उस पार अगर जाता है तो वो फाइव हंड्रेड की तरफ पहुंच जाएगा, इतना ध्यान रखना बस। तो यही चीज़ बताई गई है यहाँ, तो नीचे सॉल्व किया गया है इसको और ये आंसर लाया गया है। तो दोनों का सिस्टम सेम रखना, अगर उसको नीचे वाले को अगर हंड्रेड के राउंड ऑफ कर रहे हो तो ऊपर वाले को भी हंड्रेड के राउंड ऑफ करिएगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। अगर आपने किसी को थाउजेंड के राउंड ऑफ कर लिया है और किसी को हंड्रेड कर लिया है तो वो ऐड या मल्टीप्लाई या डिफरेंस नहीं निकलेगा उसका, गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली देखिए यहाँ प्रोडक्ट किया गया है, इसका प्रोडक्ट तो उन्नीस किसके राउंड ऑफ है, बीस के राउंड ऑफ है, बीस के आसपास है, सेवेंटी एट एट्टी के आसपास है, मल्टीप्लाई कर दिया गया, यही आंसर हो गया, ठीक है। तो ये राउंड ऑफ है, छोटी छोटी चीज़ सीखनी है, वैसे ज़्यादा इसका कोई यूज़ नहीं है आगे चल के फ्यूचर में बस, लेकिन थोड़ा बहुत आ गया है टॉपिक तो आपको सीखना पड़ेगा इसको, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आप कैसे करोगे, जनरल रूल आपको लगाना है, सात सौ तीस किसके राउंड ऑफ है, सात सौ के पास जाएगा और नौ सौ अट्ठानवे थाउजेंड के पास जाएगा, तो आप दोनों ऐड कर दोगे, सात सौ प्लस थाउजेंड, ठीक है, दोनों आंसर आ जाएगा सत्रह सौ, कर लोगे। ऐसे देखिए ये आठ सौ के राउंड ऑफ जाएगा, ये तीन सौ के राउंड ऑफ जाएगा, ठीक है, ये तेरह हज़ार के आसपास चला जाएगा और ये, ये कितना जाएगा, उनतीस हज़ार के आसपास, दोनों ऐड हो जाएंगे। ये देखिए आप, ये कितने हज़ार, कितने हज़ार के आसपास जा रहा है, ये टेन थाउजेंड में जाएगा तो कितना होगा ट्वेंटी एट, और ये कितना चला जाएगा, ये ट्वेंटी वन, माइनस कर दो। तो यही चीज़ है, बस आपको क्या करना है कि इसने बोला है कि make ten more such example, तो आपको कुछ और बनाने होंगे, लेकिन आप कुछ ना बनाइए, बस इनको सीख लीजिए, बस बहुत है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन में भी राउंडिंग ऑफ करना है, लेकिन नियरेस्ट टेन, टेन मतलब कि लास्ट के दो डिजिट पकड़ने हैं हमको, ठीक है। अगर थाउजेंड कहता है तो लास्ट के तीन डिजिट, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना है आप लोग। तो टेंस में करना है, मीन्स लास्ट के दो डिजिट, उनतालीस है तो ये किसके पास है, चालीस के पास हो जाएगा, चार सौ चालीस हो जाएगा। थर्टी फोर किसके पास, थर्टी के पास है तो तीन सौ तीस हो जाएगा। सत्रह किसके पास है, बीस के पास, तो तिरालीस बीस हो जाएगा। फिर सबको ऐड कर दो, तो पहला वाला आप करोगे तो पहले वाले को कैसे लिखोगे, पहला वाला कितना होगा, चार सौ चालीस, ठीक, दूसरा वाला तीन सौ तीस, चौथा वाला कितना होगा, तिरालीस और बीस, ठीक है, यहाँ होगा तिरालीस और बीस, और सबको ऐड कर देना, आराम से आंसर आ जाएगा। बिल्कुल यही काम करना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, प्रोडक्ट, तो अब देखिए इसको हंड्रेड के उसमें करिए तो फाइव वही छोड़ दीजिए, सेवेंटी एट क्या हो जाएगा, एट्टी के करीब है तो फाइव एट्टी हो गया, ठीक। और फिर वन सिक्सटी के करीब है ये, ठीक है, तो वन सिक्सटी हो गया, मल्टीप्लाई कर दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है, आसान। पूरी एक्सरसाइज कर लीजिए और उसके बाद मुझे सॉल्व करके भेज दीजिए। अगर कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ओके बेटा। तो ये सारी चीज़ें हो गई हैं और इसमें कुछ नहीं है। और आगे आपका ये रोमन नंबर स्टार्ट हो जाएगा, यूजिंग ब्रैकेट्स वगैरह है, सब आगे सीख लेंगे, कुछ ज़्यादा इसमें नहीं है। और जो आपका ये टॉपिक स्टार्ट होगा इस चैप्टर का, ख़ास चैप्टर जो टॉपिक है वो है रोमन नंबर्स। तो रोमन आपको पता ही है, ट्वेल्थ तक का तो आप बना ही लेते हो, ये सब चीज़ें आपको रटी होंगी, one two three four five six ten तक। बट ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो आपको ये दिख रहा है, ये आप रट्टा मान लो बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी पूछा जा सकता है कि आपका ये फिफ्टी एल से, सी हंड्रेड से, डी फाइव हंड्रेड होता है, एम थाउजेंड से शो किया जाता है। यानी कि रोमन नंबर में अगर थाउजेंड पूछा जाए तो थाउजेंड को आप क्या कहोगे, कैपिटल एम, ठीक, ये आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और इसके कुछ रूल्स हैं वो मैं बता दूं आपको। देखिए, if symbol is repeated its value added many times as occurs, मतलब रिपीट हो तो उसकी वैल्यू को जोड़ दिया जाता है। जैसे कि वन वन है तो ये वैल्यू जुड़ गई, टू हो गई, ये दस होता है, ये दस होता है तो बीस हो गया, ठीक है, दस दस बीस दस तीस, यानी रिपीट होगी तो उनकी वैल्यू को ऐड कर दिया जाता है। क्लियर। सेकंड केस दे रखा है, symbol is not repeated more than three times, और सिंबल तीन से ज़्यादा कभी भी रिपीट नहीं हो सकते, ये चीज़ ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। But symbol B L D are never repeated. और ये भी ध्यान रखना कि ये तीन जो हैं कभी रिपीट नहीं होते, बी एल डी। आप रिपीट कर सकते हो, ये जो आप सीख रहे हो रिपीट कर सकते थे, लेकिन मैक्सिमम थ्री टाइम्स, कभी ये चार बार भी नहीं होता है, ठीक है, तीन बार हो सकता है, ओके। और, और एक चीज़ तो ये बी, ठीक है, एल और डी, ये तो कभी रिपीट होते ही नहीं, कभी आप ये वी वी ना करना, ठीक है। यानी कि आपको अगर मान लो पचपन दिखाना है तो पचपन आपने वी वी करके दिखा दिया, ये गलत है, ठीक है, तो ये रिपीट नहीं होता। हाँ, तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी देखो कि अगर जो छोटी वैल्यू है बड़ी वैल्यू के राइट साइड है, मतलब कि ये राइट और ये लेफ्ट, तो क्या होगा कि ये दोनों जुड़ जाती हैं, ठीक है। तो यानी कि ये छः होगा, सिक्स होगा ना, ये तो आप समझ ही रहे हो। जैसे बी है तो ये क्या होता है, सेवन होता है। सिमिलरली नेक्स्ट वाला अगर देखोगे यहाँ पे कि अगर स्मॉलर वैल्यू लेफ्ट साइड लिखी जाए, यानी कि ये ऐसे, यानी कि ये लेफ्ट है और ये राइट है, सॉरी ये राइट है और ये लेफ्ट है, तो ये वाली माइनस कर दी जाती है, ठीक है, यानी कि ये फोर होगा, ध्यान रखना इस चीज़ को। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ था ये। और बाकी ये देखिए लास्ट पॉइंट क्या है, if symbol B L D are never written to left of the symbol of greater value. ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। कहा जा रहा है कि बी एल डी ये तीन सिंबल जो होते हैं ये कभी भी लेफ्ट नहीं लिखे जाते हैं, ठीक है, ग्रेटर के लेफ्ट नहीं लिखे जाते, ठीक है, क्योंकि ये घटाया नहीं जाता, ये कभी इस साइड नहीं लिखी जाएंगी। जैसे कि हमने ऐसे कर लिया या फिर आ, हमने ऐसे कर लिया, तो ये गलत है, ये सारी चीज़ें गलत हो जाएंगी, ठीक है, घटाई नहीं जाती कभी भी, ओके। आगे देखो, symbol I can be subtract from B and X only, और आई केवल जो होता है इन्हीं से घटाया जा सकता है, मतलब इस तरफ लिख सकते हो, इस तरफ लिख सकते हो, और कभी भी ये उस साइड नहीं होगा, कभी भी घटने में उधर लेफ्ट साइड से नहीं है ना, मतलब इनको और किसी से घटाया नहीं जाता, मतलब ये घटेगी तो केवल दो वैल्यू से घट सकती है, वी और एक्स से, ठीक है, इससे घट सकती है वी से और इससे घट सकती है एक्स से, तभी तो ये कितना होता है फोर और ये कितना होता है नाइन, ठीक है, ये पॉसिबल है। बट कभी भी ऐसे नहीं हो सकता कि ये डी हो, ठीक है, या फिर एल हो, ये गलत है, ठीक, ये चीज़ ध्यान रखना आप। फिर अगला है symbol X can be subtract from, और जो सिंबल एक्स होता है वो किससे घटता है, एल एम सी से, यानी कि एक्स इस तरफ रहेगा तो घटेगा, एक्स इस तरफ रहेगा एम के तो घटेगा, एक्स इधर रहेगा तो घटेगा, है ना। ये तो जानते ही हो आप कि इस तरफ होता है तो घटता है, तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी कुछ वैल्यूज़ आप देख लो यहाँ पे, ये आपके माइंड में हो जाना चाहिए। और बाकी यहाँ है written in a Roman numeral missing number is in table, सब टेबल में दे रखा है। एंड ये देखिए, ये देखिए कभी रिटर्न नहीं होता, ये मैंने सारी चीज़ बता ही दी है अभी, ठीक है। तो सारी बात रोमन से रिलेटेड आपको पता चल गई होंगी, रोमन में क्या करना है। तो बेटा ये रोमन में लिखना है, कुछ रोमन में लिख लेना, ठीक है। तो चैप्टर फिनिश हो गया है।
और ये आपको एस्टिमेशन करना है कि चैप्टर में आप, आपने क्या क्या पढ़ा है, what have we discuss in this chapter. तो आप ये थोड़ा थोड़ा पढ़ लो और अपने आप को जज कर लो कि हमने इस चैप्टर में क्या पढ़ा। ठीक है, अब चैप्टर फिनिश हो गया है। अब आपका बहुत जल्द मैं टेस्ट लेने वाला हूँ, चैप्टर फिनिश कर लो, फिर आपको एक सॉलिड सा टेस्ट देना होगा। वो टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद फिर आप किसी भी एग्ज़ाम में बैठ जाना, आपका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आएगा। ओके बेटा।